हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Product Management के बारे में। Product management is an organisational function within a company. एक कंपनी में किए जाने वाला ये एक ऐसा फंक्शन है जो कि मैनेजर करेगा। आजकल कंपनीज में एक सेपरेट अथॉरिटी अपॉइंट की जाती है जिसको Product Manager कहते हैं। Product Manager का क्या रोल है? उसने ये चेक करना है कि कंपनी के जितने भी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं उनकी कितनी सेल है, क्या कस्टमर उन प्रोडक्ट्स के साथ सेटिस्फाई है, क्या प्रोडक्ट में कोई मॉडिफिकेशन, कोई चेंजेस लेकर आने की ज़रूरत है, क्या हमें अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स को ही कंटिन्यू करना है या फिर न्यू प्रोडक्ट को लॉन्च करना है मार्केट में। इस तरह के बहुत सारे डिसीजंस के ऊपर इवैल्यूएट किया जाएगा, ये सारे ऑल्टरनेटिव्स के ऊपर डिसीज़न लिया जाएगा और ये किस में लेते हैं? Product Management में। तो Product Management में हम क्या-क्या करेंगे? इसमें प्रोडक्ट डेवलपमेंट से रिलेटेड डिसीज़न लिए जाएंगे, बिजनेस जस्टिफिकेशन, बिजनेस जस्टिफिकेशन मतलब कि अगर हमारे प्रोडक्ट की सेल इस महीने दस हज़ार यूनिट हुई है, क्या वो ठीक है, क्या वो जेन्युइन सेल है? ऐसा तो नहीं है कि हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनके सेम कैटेगरी के प्रोडक्ट बहुत सेल हो रहे हैं पर आपका नहीं हो रहा। जैसे कि मैगी और यिप्पी का एग्जांपल ले लीजिए। मैगी की सेल हमेशा टॉप पर रहती है इस सेगमेंट में। तो टॉप राइमन वालों ने क्या करना है, क्या उन्होंने अपने प्रोडक्ट में चेंजेस लेकर आने हैं? आपने नोटिस किया होगा पिछले कुछ सालों में टॉप राइमन अपने प्रोडक्ट की वैरायटी इंक्रीज़ कर रहा है, पैकेजिंग चेंज कर रहा है, क्वालिटी इम्प्रूव कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें क्या है? प्रोडक्ट में चेंजेस लेकर आना। अब कोई भी रैंडम पर्सन ऐसे ही डिसाइड नहीं कर सकता कि हमने प्रोडक्ट में चेंज करना है। एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा जिसमें ये डिसाइड होगा कि प्रोडक्ट में चेंज करना है कि नहीं, अगर करना है तो क्यों करना है और क्या-क्या चेंजेस करने हैं। सो, इसमें फोरकास्टिंग, प्राइसेस में भी चेंज लेकर आ सकते हैं, नया मार्केटिंग स्ट्रैटेजी अडॉप्ट कर सकते हैं, नए प्रोडक्ट को लॉन्च कर सकते हैं। So throughout the product life cycle, उसकी लॉन्च से लेकर एंड तक, जब तक उसकी सेल डिक्रीज़ नहीं हो रही तब तक जो भी प्रोडक्ट से रिलेटेड डिसीज़न लिए जाएंगे उसे हम कहते हैं Product Management. प्रोडक्ट को मैनेज करना अलग-अलग डिसीज़न लेकर। अब सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कि ये कॉन्सेप्ट क्यों ज़रूरी है, कोई भी हम कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं तो क्यों ज़रूरी है। सो, अब डिस्कस करते हैं थोड़ी सी हम इम्पोर्टेंस को।
सबसे पहले कस्टमर को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। अब वो टाइम नहीं रहा कि कस्टमर एक प्रोडक्ट यूज़ कर रहा है तो सालों साल वो आपका ही प्रोडक्ट यूज़ करेगा। मार्केट में नए नए कॉम्पिटिटर आ जाते हैं, नए नए ऑफ़र्स देते हैं और लोग जो हैं नए ऑफ़र्स की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है, सब कुछ ऑनलाइन है, एक क्लिक किया आपके पास फुल इन्फॉर्मेशन आ जाती है। तो कस्टमर को समझने के लिए प्रोडक्ट मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। अगर आपने प्रोडक्ट को टाइमली चेंज नहीं किया तो आप मार्केट में पीछे चले जाओगे। सेकंड हमारे पास इंपॉर्टेंस है developing an adequate business model. Business model का मतलब है कि आपने कहाँ से रॉ मटेरियल बाय कर कर कैसे उसको कन्वर्ट करना है, किसको सेल करना है, कौन सा चैनल अडॉप्ट करना है सेल करने के लिए, ये सारे डिसीज़न आपने लेने हैं, ब्लाइंडली नहीं ले सकते। आपने मार्केट को स्टडी करना है। तो ये मार्केट स्टडी जो है that will be based on the product management. Third है skilling strategy. Skilling means skill of your labour. जो लेबर प्रोडक्ट के ऊपर काम कर रही है उसकी क्या स्ट्रैटेजी है, uh, मतलब उनको, uh, उनको ट्रेनिंग दीजिए, उनको एफिशिएंट बनाइए सो that वो कस्टमर के साथ प्रॉपरली डील कर सके। अब जब हम प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, प्रोडक्ट का मतलब सिर्फ वो प्रोडक्ट ही नहीं है जो कि आप मार्केट से ख़रीदते हैं। It include information also, like आप कोई सॉफ्ट कॉपी ख़रीद लेते हैं, कोई गेम ख़रीद लेते हैं, गेम जो है वो भी तो एक प्रोडक्ट ही है। तो आजकल प्रोडक्ट की बहुत वैरायटीज़ हैं, कस्टमर को समझना ज़रूरी है, अपने सेल पर्सनेल को प्रिपेयर करना ज़रूरी है। फोर्थ है clear blueprint in the product space. Blueprint क्या होता है, जब ना हम रॉ डिज़ाइन प्रिपेयर करते हैं कि हमारा प्रोडक्ट ऐसा होगा, तो वो प्रोडक्ट जो हमने रॉ डिसाइड किया है, जो प्लान किया है, क्या वो मार्केट में चल भी पाएगा कि नहीं, ये सारा कुछ प्रोडक्ट मैनेजमेंट में हम स्टडी करेंगे। Timely support services. Product manager take the feedback from the client and give it to the support and maintenance of the team member. अब जो आपके कस्टमर है जिन्होंने सामान खरीद लिया है उनको टाइम टू टाइम सपोर्ट भी चाहिए, उनको आफ्टर सेल सर्विसेज भी चाहिए। तो आफ्टर सेल सर्विस की कितनी रिक्वायरमेंट है, ये सारा कुछ जो है हम प्रोडक्ट मैनेजमेंट में डिसाइड करेंगे। तो ये सारी हमारी इंपॉर्टेंस होगी प्रोडक्ट मैनेजमेंट की। अगला पॉइंट आ जाता है the activities of strategic product manager. Manager ने करना क्या क्या है, तो मैनेजर का बेसिकली काम तो है डिसीज़न लेना। उसने एक टीम बनानी है, उसके टीम मेंबर एनालाइज करेंगे, इवैल्यूएट करेंगे प्रॉब्लम को और फिर डिसीज़न लेकर आएंगे। अब इस प्रोसेस में ना कहना बहुत सिंपल है, लेकिन इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ होंगी। कई बार सारी की सारी एक्टिविटीज़ भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर सकती, तो उस केस में क्या होगा, कुछ activities with in the organisation होगी, कुछ एक्टिविटीज़ आउटसाइड दी ऑर्गेनाइजेशन होगी। विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन को कहते हैं इन बॉन्ड एफर्ट एक्टिविटीज़। तो विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा, आप विजन डिसाइड करोगे, अपना मोटिव गोल डिसाइड करोगे, प्रोडक्ट की प्लानिंग करोगे, प्रोडक्ट से रिलेटेड स्ट्रैटेजीज बनाओगे, हमने मार्केट में ऐसे लॉन्च करना है, हम जो है इस तरह से एडवर्टीज़मेंट करेंगे, मार्केट टेस्ट कैसे करना है, टेस्टिंग डिसाइड करोगे, हमने पूरे इंडिया में लॉन्च कर देना है या फिर एक पर्टिकुलर सेगमेंट में करना है, ये डिसाइड करोगे। प्रोडक्ट की डेवलपमेंट, लॉन्च, इससे रिलेटेड डिसीज़न लेंगे, ठीक है। This is all in bound. In bound means within the organisation. Second है आउटबाउंड। आउटबाउंड मतलब किसी कोई और कर सकता है, लाइक like आप किसी और कंपनी की हेल्प ले सकते हैं कंपटीशन चेक करने में, मार्केटिंग डेटा कलेक्ट करने में, मार्केटिंग रिसर्च में, ब्रांडिंग, ब्रांड डिसाइड करने में, कस्टमर तक कम्युनिकेट करने में, ठीक है। बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूशन, सेल, सेल एनालिसिस, ये ऐसी एक्टिविटी है जिसकी आप आउटसोर्सिंग कर सकते हैं, ठीक है। पर इन सबको मिलाकर प्रोडक्ट से रिलेटेड डिसीजन लिया जाएगा। Why do company need a product management team? एक कंपनी को क्यों ज़रूरत है प्रोडक्ट मैनेजमेंट की? अब प्रोडक्ट अगर हम बात करें किसी सॉफ्टवेयर की, तो वो सॉफ्टवेयर्स वगैरह जो होते हैं वो बहुत जल्दी आउटडेटेड हो जाते हैं, उनको अपडेट करना, उसमें चेंजेस लेकर आना, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम इसको सीरियसली नहीं सोचेंगे, इसकी स्ट्रैटेजी नहीं बनाएंगे, then we can not succeed in the market. So with the help of all these activities, we will decide, we will plan about the product. I hope you will like this video. If you like the video, don't forget to subscribe.